हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Growing Tech Classes में। पिछले video में हमने Cathode Ray Tube के बारे में जाना था। आ, इस video में हम देखेंगे कि Cathode Ray Tube किन टेक्निक से अपने इमेज को स्क्रीन पे प्रोड्यूस करता है। तो अगर दोस्तों आपने मेरा पिछला video नहीं देखा है Cathode Ray Tube का, तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जाके देख लें, वरना ये video आपको समझ में नहीं आएगी। तो Cathode Ray Tube क्या था, थोड़ा बेसिक्स मैं क्लियर कर देती हूँ। कैथे, Cathode Ray Tube एक इलेक्ट्रिक वैक्यूम ट्यूब था, ठीक है, जो कि इलेक-, हमारी इमेज को निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में, ये निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते थे जब हम हीट जनरेट करते थे। यहाँ ये इलेक्ट्रॉन गन होता था। तो जब निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते थे हीट जनरेट करने के बाद, तो वो हमारे स्क्रीन पे आते थे और हमारा इमेज प्रोड्यूस होने लगता था, ठीक है। तो इसके, इसका वर्किंग मैकेनिज्म इस पे ब्रीफ डिस्कशन हम कर चुके हैं पिछले video में। अगर आपको उसके बारे में जानना है तो आप मेरे पिछले video में जाके देख सकते हैं, नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुकी हूँ, ठीक है। तो इस video में हम जानेंगे कि हमारे दो टेक्निक्स होते हैं Cathode Ray Tube दो टेक्निक्स यूज करके इमेज को स्क्रीन पे प्रोड्यूस करता है। पहला टेक्निक होता है हमारा Vector और Random Scan Display, ठीक है, Vector Scan Display. और दूसरा टेक्निक होता है Raster Scan Display.
तो इस video में हम Vector Scan Display से के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं, हम Vector Scan Display के डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। तो Vector Scan Display क्या है? It random और Vector Scan Display और system uses an electron beam which operates like a pencil to create a line, uh, line और image on the screen, ठीक है। तो Vector Scan Display एक लाइन और इमेज को हमारे स्क्रीन पे क्रिएट करता है। कब? जब हम electron beam को पास करते हैं अपने स्क्रीन पे, ठीक है। The picture is constructed out of sequence of straight line segment. तो जो भी पिक्चर्स ड्रॉ होते हैं हमारे स्क्रीन पे वो लाइन के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। ये लाइन जो है सो पिक्सल से बन, पॉइंट से बन मिलकर बना होता है, पिक्सल से मिलकर बना होता है। पिक्सल्स का कॉन्सेप्ट हम जान चुके हैं, ठीक है। Each line segment is drawn on the screen by directing the beam to move from one point on the screen to the next, next where XY coordinate define each point, ठीक है। तो XY coordinate और पिक्सल का कॉन्सेप्ट हम जान चुके हैं। ये जो हमारा स्क्रीन है वो XY coordinate के फॉर्म में होता है। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। और यहाँ हम मान लीजिए कोई, कोई लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं, ठीक है। ये हमारा एक पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट हुआ, ये एंडिंग पॉइंट हुआ। हम्म, ये एक्स वन वाई वन ले लेते हैं इसको, इसे एक्स टू वाई टू ले लेते हैं। तो अगर हम किसी लाइन को अपने स्क्रीन पे ड्रॉ कराना चाहते हैं तो वो एक्स वाई कोऑर्डिनेट के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। और ये, ये क्या कह रहा है हमारा, इस line segment is drawn on the screen by directing the beam to move from one point on the screen to the next where X Y coordinate define each point, ठीक है। तो अगर हमारा, हम एक लाइन को ड्रॉ कराना चाहते हैं तो हम, हमारा जो electron beam है इस पॉइंट से मूव करके इस पॉइंट पे जाएगा, ठीक है, एक फर्स्ट पॉइंट से नेक्स्ट पॉइंट पे, तब हमारा एक लाइन ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है।
After drawing the picture the system cycles back to the first line and design all the lines of the image thirty to sixty time each second. ठीक है, तो हम जानते हैं कि हमारा जो स्क्रीन होता है, स्क्रीन का इनसाइड जो होता है ये फॉस्फर कोटेड होता है, और phosphor coated screen, phosphor coated screen कब ग्लो करता है? जब हमारा electron beams हमारे निगेटिव, जो कि निगेटिवली चार्ज होते हैं, ये जब यहाँ पे आएंगे, अगर हमारा electron beam इस पर्सन पे आया तो ये ग्लो करेगा और यहाँ पे हमारा इमेज प्रोड्यूस हो जाएगा, यूजर्स को दिख जाएगा। ठीक है, तो ये जो काम है thirty to sixty time each second होता है। अगर हमें एक लाइन ड्रॉ करना है तो ये यहाँ से इस पॉइंट से उठ के इस पॉइंट पे जाएगा, फिर इस पॉइंट से ये इस पॉइंट पे आएगा, इस ऐसे ही ये मूव करता रहेगा thirty to sixty times each second, हर सेकेंड में थर्टी टू सिक्सटी टाइम्स। दोस्तों, हमारा जो पिक्सल का कॉन्सेप्ट है उसे अच्छे से समझ लेते हैं ताकि आप लोग को समझ में आए। हमारा जो भी इमेज प्रोड्यूस होता है स्क्रीन पे वो रो एंड कॉलम के फॉर्म में होते हैं। ये रो हमारा एक्स एक्सिस हुआ और कॉलम वाई एक्सिस हुआ। ठीक है, अगर हम कोई भी लाइन ड्राइंग एल्गोरिदम यूज करते हैं तो ये जो है ये पिक्सल्स होते हैं। पिक्सल्स ये मिड पॉइंट पिक्सल्स हुए। पिक्सल्स ये जो इंटरसेक्टिंग लाइन है वहाँ एक्चुअल पिक्सल्स होते हैं। ठीक है, तो अगर हम अपने एक्स वाई कोऑर्डिनेट पे कोई लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं, कोई रेक्टेंगल ड्रॉ करना चाहते हैं, तो ये बहुत सारे पिक्सल से मिलकर बनता है। जैसे हम अपने एक्स वाई कोऑर्डिनेट पे एक ट्रायंगल ड्रॉ करना चाहते हैं तो इसके लिए भी हमें पिक्सल्स चाहिए होंगे। हमारे हमारे ट्रायंगल पिक्सल्स से मिलकर बना होगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर हम हम अपने स्क्रीन पे कोई ट्रायंगल ड्रॉ करना चाहते हैं, ये हमारा ट्रायंगल ड्रॉ करना मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट किया और ये एक यहाँ ड्रॉ कर दिया, फिर ये ड्रॉ, ये लाइन ड्रॉ कर दिया, फिर ये लाइन ड्रॉ कर दिया, तो यहाँ पे इसका कंप्लीशन नहीं होगा। ये थर्टी टू सिक्सटी टाइम्स हर सेकेंड में, ईच सेकेंड में ये मूव करता रहेगा और ये जब तक मूव करेगा हमारा जो ये फॉस्फर कोटेड स्क्रीन है ग्लो करता, ग्लो करेगा और हमारे स्क्रीन पे ये इमेज, ये ट्रायंगल है, प्रोड्यूस होगा और हम लोग को दिखेगा। ठीक है, तो जा, सम, आपको समझ में आया होगा Vector Scan Display का कॉन्सेप्ट। Vector Scan Display हुआ क्या है, देखिए, vector scan display directly strike electron on the particular area where an image has to be produced. ठीक है, ये जो है हमारी स्क्रीन का एरिया, इसे मालूम होता है कि हमें कहाँ पे अपना इमेज प्रोड्यूस करना है। Instead of moving whole screen, it directly moves on such place where it has to be produced. ये जो हमारा स्क्रीन है, इस पिक्सल पे घूमने की जगह ये पिक्सल्स हैं हमारे, सारे पिक्सल्स को पे जाने की जगह हमारा जो Vector Scan Display है वो सीधे इस पिक्सल से इस पिक्सल पे मूव करेगा, क्योंकि इसे पार्टिकुलर एरिया पता होता है कि हमें कहाँ जाना है। ये पूरे होल पिक्सल्स को कवर नहीं करेगा, बस उसी पार्टिकुलर एरिया पे जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज देख लेते हैं।
हमने देखा कि vector scan display only lines produce करता है, लाइंस मिलकर जो भी बने, जैसे triangle, rectangle, any polygon, curves जो भी हो, वैसे ही इमेज प्रोड्यूस करता है। तो आइए हम इसका एडवांटेज देखते हैं। Vector Scan Display का एक एडवांटेज हम बोल सकते हैं कि ये हायर रिजोल्यूशन होता है, है इसके पास, ठीक है। High resolution, sorry, high resolution, high resolution का मतलब यहाँ ये हुआ कि हमारे पास Raster Scan Display होता है जिसके पास लोअर रिजोल्यूशन होता है, वो पूरे स्क्रीन पे मूव करने के बाद ही बता सकता है कि हमें अपना इमेज कहाँ पे डिस्प्ले कराना है, जबकि ये Vector Scan Display को मालूम होता है कि ये कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, इसे अपना पार्टिकुलर एरिया मालूम होता है कि हमें अपना इमेज को कहाँ पे डिस्प्ले कराना है, ठीक है। तो दूसरा एडवांटेज क्या हुआ, दूसरा एडवांटेज हुआ ये smooth line, smooth line, curves, characters produce करता है, ठीक है, ठीक है। हाँ, तीसरा एडवांटेज हम कह सकते हैं दोस्तों कि ये few amount of memory required, it requires only few amount of memory, ठीक है। Few amount of memory requires से हमारा मतलब है कि जब हमारा इमेज पूरे स्क्रीन पे मूव करने की जगह बस उसी पार्टिकुलर स्पेस पे जाता है जहाँ हमारा इमेज को डिस्प्ले कराना है तो हमारा इमेज बस उसी पार्टिकुलर स्पेस पे स्टोर होता है और हमें बस उतनी ही मेमोरी की आवश्यकता होती है, रिक्वायरमेंट होती है जहाँ की हमारा इमेज डिस्प्ले होगा, ठीक है, जहाँ हमारा इमेज स्टोर होगा, ठीक है। तो इसके कुछ डिसएडवांटेज भी देख देख लेते हैं। तो इसके इसके पहले डिसएडवांटेज में हम लिख सकते हैं कि ये ये रियलिस्टिक इमेज प्रोड्यूस नहीं कर सकता। Realistic image can't be produce. दूसरा डिसएडवांटेज हो सकता है कि इसके पास कलर लिमिटेशन होती है, limitation of colour. Limitation of colour क्या हुआ दोस्तों, जैसे हमने पिक्सल के कॉन्सेप्ट में जाना था कि हमारा जो भी इमेज हमारे स्क्रीन पे प्रोड्यूस होता है वो मेनली तीन कलर से मिलके बना होता है। वो होते हैं R G B. R G B यानी कि रेड, ग्रीन एंड ब्लू, ठीक है। और यही तीनों कलर के पास डिफरेंट डिफरेंट इंटेंसिटी होती है, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यूज होती हैं जिनके मदद से, जिनको ऐड करके हम लगभग सिक्सटीन मिलियंस कलर्स बना सकते हैं। सिक्सटीन मिलियंस कलर को के सहायता से अपने इमेज में कलर डाल सकते हैं, ठीक है, उन्हें अट्रैक्टिव बनाने के लिए। तो जो हमारा पिक्सल का कलर इंटेंसिटी होता है वो ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव तक होता है, ठीक है। तो हमारा इसमें लिमिटेशन होता है कि ये ओनली फोर कलर यूज कर सकता है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको Vector Scan Display से रिलेटेड ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपने मेरा Cathode Ray Tube का इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ, वहाँ जाकर आप चेक कर लें और वो वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको आगे का वीडियो समझ में आए, Vector और Random Scan Display समझ में आए, ठीक है। और इसका दूसरा टेक्निक Raster Scan Display भी आपको समझने में बहुत दिक्कत होगी अगर आपने Cathode Ray Tube का कॉन्सेप्ट नहीं समझा है तो, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अधिक से अधिक लाइक करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट हो सकूं। Thank you दोस्तों। और मैंने आपके लिए नोट्स बनाए हैं जो जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रही हूँ, वहाँ जाके आप अपने नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपके यूनिवर्सिटी लेवल एग्ज़ाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं। Thank you, thanks for watching this video.